नमस्कार वंदे मातरम मैं हूँ शामगीरी आप देख रहे हैं अमारा चैनल मुद्दा भारत का याने मुद्दा आपका मुद्दा आपका इसलिए कर रहा हूँ कि आपके पास जो भी मुद्दे रहेंगे हमें कमिन बॉक्स पर या वाट्सअप भी कीजिए हम उसको अपने चर्चा मिलेंगे और आपके मुद्दों को हम साचन पर साथन पर पहुंचाएंगे लेकिन उसके लिए आपको हमारा है हमारे वीडियो में कि संजय राउत ने कहा है कि इंडिया अगाली के जितने भी पार्टियां हैं यानि 28 पार्टियां सब्ने मनमानी तरीके से काम कर रही है लोगसभा चुनाव सर पे हैं लेकिन कोई जो है एक जुगता या एक मत दिखाई नहीं दे रहा है इसके क्या माहिने संजे जा क्या इसका अर्थ लगाए जा इसी हम तर्चा करेंगे हमारे सभ्यों कि खतेजी से जानेंगे कि इंडिया अगाली का भविश लोगसभा तक क्या रहेगी सर बहुत बड़ा चैलेंज है कि जो संजे राउत ने कहा है कि इंडिया अगाली जो है अपने मनमानी तरीके से उतल पुतल हो रही है आप क्या मानते हैं क्या इसको इंडिया अगाली लोगसभा चुन बन रहे जैसे 2019 में किया था उसमें सर ने वह बता लगे यह बता लगे जी वह डोलकिया लगती है जो टीवी पर सुबहर हो जाता है उस समय जो बोलता है उससे विपरीत कि मोना उल्टा वह अपने लेख में लिखा है उसका एक रोख ठोख करके कॉल में हर रहवार को आता है सब्सक्राइब करने बहुता है यह गाड़ी कोड़ी की पूल खूल दी है उसने बहुत से आरूप कि हैंब्धे मैं पढूंगा ने यह फिर प्याद है कुंद मैंने अड़ी दो बार पड़ चुका हूं क्या कहाएं नहीं चाहती नितिशकुमार आगवड़े नितिशकुमार नहीं चाहती हैं ममता आगवड़े ये दोनों तो यह सब एक दूसरे को अपर दुश्मनी मन में रखते हैं किसी को नहीं चाहिए कि दूसरा आगे बड़े और किसी को अभी देखो नौ अखिलिए चार जाना मांग रहा था मुद्धर प्रदेश में तो कॉंग्रेस ने उसको धुकार दिया अपमन किया उसका तो अभी वो तो लड़ेगा इन से इनको लड़ेगा अगले लोगसवाज चुनाओं में वह स्वाब हो एक है दूसरी बात यह है कि इनमें मायावती नहीं है हाँ कई भी नहीं है नहीं मायम है हाँ मायावती के सर वोट अच्छे है सब राज्यों में और वोट अच्छे है सब राज्जों में ज़या है कौन से राज्य में उसके वोट कितने थे वो भी लिया है मैंने मधर वो तक्ते में लोगों का इंटेस नहीं रहता है मायवती है न उसके समाजवधी पार्टी से ज़्यादा आप से भी ज़्यादा मायवती है परसेंटेज के वाज़ से वोट के और और वो congressional के ही वोट काटती है ओसको अंदर लेने के लिए सबका गेर हो है अख्येस तो लेने को लिए तेयार नहीं और बोलते है बह Hmm अगर कोई मेपंजी को साथ में लेने के लिए भाव तेयार नहीं जूँन नहीं है अभी उसके बाने में भी बीच में आगया है अभी दबने की बाता चालो होगी मगर कम से कम खड़के को दली चेहरा करते हैं सर मैं अभी आपको बोलता है तो पुन्य प्रसुन वाजपी करके एक बड़े पत्रकार विचलेशक है और मैं रोज सर रात को नौ बज़े से एक दो बज़े तक विजोस देखना हूँ उसमें पुन्य प्रसुन वाजपी का हमेशा देखना है सर पुन्य प्रसुन वाजपी ने कल मुझे चौका दिया उन्होंने एक वीडियो बनाया वो बड़े ये देश में रहान मंत्रिपत का चेहरा सर्व सम्मती से अगर कोई बन सकता है और जिसकी वज़े से 6-10 परसंट वोट इंडिया क्या भढ़ेंगे वो एक ही चेहरा है वो मायावती चाबाद और उन्हें उसका विशिलेशन अच्छी तरह से दिया था तो वीडियो मैंने एक बार सुना फिर मैंने बोला नहीं में लेट मी गेट कन्विंस्ट फिर भी मैंने और एक बार सुना तो मुझे लगा सर इंडिया वाले बहुत बड़ी गल्पी कर रहे है वो मायावती को उच्छीने तक नहीं जाते है वो ऐसा प्रचार कर रहे है कि मायावती के उपर ED की रेड़ पड़ेगी ये पड़ेगी करके वो डड़ी हुई है करके सहमी हुई है करके वो नहीं आ रही है मायावती का इन्होंने प्रसुन वाच्पे ने ये बिना मायावती की चर्चा नहीं लिखा होगा सर कल बोला नहीं होगा क्योंकि उसमें कुछ पॉइंट है जो मायावत्य के मन के पॉइंट है उसमें से एक दुख्रूसा ऐसा है कि मेरे को विश्वास में ने लेते हैं मेरे उपर विश्वास ने करते हैं अब राश्पति चुनाव भी हुई थी जो दो सल पहले है उसमें मायावत्य के बारे में ऐसा फ्याला आ गया था भाजपा नहीं फ्यालाए था कि भाजपा का और मायावत्य का अंदर से कंप्रोमाई हो गया है और अभी राश्पति चुनाव आने वाली है जिसमें दुरुपधी मुर्मु जी को भी बनाया गया राश्पति तो इसमें ये पहला आया गया था कि मायावती जी को जो वोट करना चाहते है वो भाजपा को वोट करे और भाजपा जो है अगर यूपी में जीच जाती है तो मायावती जी को राश्पति बनाएगी वो हमारे शरतपा और राश्पति बनते हैं वैसा ही हो गया और इस बैशपा में लोग जो है जितने मायावती वोट थे सब बीज़पी में चलेगे मैं इसके उपर मैं नहीं भरोसा करता हूं क्योंकि मायावती बीज़पी की राश्पति नहीं बनेगी उसका भी ना कैसे है ना दलित वोट जो है दलित और मुस्लिम वोट सर कल और भी एक वीडियो मैंने सत्तिहिंदी.com करके है वो भी अच्छे वीडियो दिखा देए वो सब मुदी खिलाफ है उन्होंने आकड़े वारी के साथ दिया था वो पैड़ा में पास सर उसने दिखाया था कि दलित और मुस्लिम अगर एक साथ आ जाते है तो 30% वोट बनेंगे 30 ट्रक का वोट बनेंगे यह 30 ट्रक का अगर इलिया घड़ी को जाते है दलित और मुस्लिम एक गठा तो बोले मोदी का दूर दूर तक 200 के आगे बढ़ने का चांस नहीं है यो नामुकी चीज़ है कैसे हो सकता है सर उसमें उन्होंने जो बोला सत्तेहिनी.com में आपको लगता है सर मुस्लिम और दली साथ में मिल सकते है सर उसके बाद बाद में करूँगा मगर मुस्लिम होट जो है वो इसके पहले मुस्लिम बहुरक शेत्रम में भी बीजेपी के लोग आए थे अभी सर ये राम जन्मुभूई का और राम मंदिर का जो माहौल बनेगा उसमें हिंदो और मुस्लिम की शत्रता और बढ़ेगी कम नहीं होगी जोड़ी बढ़ेगी मुझे ऐसा लगता है कि मुस्लिम होट जो है वो एक साथ एक होके कहां गिरेगा उनको प्रॉब्लम यह है क्योंकि जो आप में थे वो हाँ अशुत अशुत होई अभी आप पे नहीं हो तो वो अभी यूट्यूब चैलन्स सत्यंजी डॉट कम पे आते है उन्होंने भी बोला कि जिस दिन दरितों को ऐसास होगा कि हमारा हित मुसल्मानों के साथ जाने में है उस दिन बाजी पर कातम हो जाएगा क्यों कैसे पाशबूले बताई है क्यों क्यों नहीं बताओ वज़े बताओ क्यों नहीं हो गए दोनों का दुश्मन एक मुस्लिम नेताओं के साथ कमाइन किया हुए इंडिया वालों ने अच्छी तरह से लोगों के दिन में ये बात उचारी है कि मनुवादी हिंदु तो वादी मतलब मनुवादी और मनुवादी मतलब मोदी और बाज़पा सब पिछले 2019 चुनाओं में लोकसभा में, लोकसभा की बात कर रहा हुए मायवादी और अखिले दोनों साथ में लड़ थी किसके सीट बढ़ी थे मालूब है अखिले से कम हो गई मायवादी के एक सीट से दस सीट हो गई 2014 में मायवादी का बसपा जोगए एक सीट था उन्हें प्रसुने वो भी बताया था मायवादी के बड़ी मुस्लिम के नहीं बड़ी मुस्लिम के नहीं बड़ी ठीक है न, मायवदी के बढ़ेंगे तो इनके कम होंगे न उतने ये भी बात है न तो लोग सवा कम होई ने सर उत्य परदेश में 2014 के अपिछा 2019 में भाज़पा के सीड़ कम आई थी वो तो पर्सिम बंगाल में बढ़ गया करके कम लेबल हो गया तो उसने सर शाफ लिग दया है कि ये लोग एक साथ नहीं है और कोई ट्याग करने को तैयर नहीं है अब आप बोल रहे हैं मुस्लिम और दलित एक आना और इंडिया के घटक पक्षे एक आना अलग बात है इंडिया के घटक पक्षे जो है वो 28 है उसमें वेस ही नहीं है उसमें मायवत ही नहीं है अगर मालो आगए तो वही बोला नहीं आसकते न सर तो इंडिया अगाडी का घटा ही है इसलिए तो मूधी बिंदास है मगर संजे का ये कहना कि कोई ट्याग करने को तैयर नहीं सर ये भी तो खुद करते हैं हमको बाई सीट सही है महाराष्ट में ये भी कहा त्याग करने तैयर है नहीं ना उदो कहा करें ये दूसरों के लिए कहने के लिए बाट पकड़ लिए सर मैं आपको दाद देता हूँ कि ये संजे कहा है ये आपने वो तो बोल के चल रहा है कि 23 सीटे हम मैं चाहिए तेरे पास कितने बचे है वो दे फिर भी 23 की बात करता है तो आपके सही पकड़ा उसको आप दूसरी पाटी देख रहे हो अब अपने लिए क्या कर रहे हो नहीं तो सर मैं आप बड़े हुश्यार हो सर ये जो है न ये इसने इंडिया अगाडी की बैंड बज़ा दिये मर आपने उसकी बैंड बज़ा दिये तो दूसरों पर जो आरोप कर रहे है वो उद्धर ठाकरे को लागू होते है ये बताए है आपने बहुत बड़ी बात हुई सर ये और शब्द सर बहुत बुरे यूज के उसने बोला 146 खादारंची मुन की उडून मतलब सर काटके ऐसा नहीं बोलना चाहिए उदर संजेराउट अपनी लोगों की मुन्टी काटनी की बात कर रहा है संजे को नहीं ऐसा करना चाहिए क्या करेंगे अभी दिरे-दिरे मुझे लगता है कि लोग जैसे कंटा जाते है अभी महाराश्चा में लोगों को जिन लोगों का कंटा आया है जिसे उसमें एक है शरत पाउट, दूसरा है संजेराउट, तीसरा है उद्धोड़करे और चौथा है वो तुम्हारा सदावर्थे कंटा गये लोग सदावर्थे तो चिप बढ़ी है कि तम कहा बार है सामदे हाँ वो रहा देख रहा था कि क्या होता है उसकी मिसेस ही लड़ रही है गाडी तूटने से क्या होता है इंशुरेंस रहता है आठ गाडी उसके पाद मरसीरिस से लेके गाडी है कोई फरक मने पड़ता है कही बार तो विस्टन करने के लोग आपनी गाडी तूड़वाते है इसा लगा कि गाडी तूटा है अभी वो इग्रेशी हो जाएंगे ने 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 उसका वो टाइमिंग से जाता है वो टाइमिंग से गाडी तूटने सरसर जिंदेगी में कोई हार नहीं मानता है कल आपका एक्सिडेंट हुआ था इत्ता बड़ा हदसा हो गया उनका उनके चेऱे पे कोई तुम्हारे की चेर पे काहँ शीपने है आप बच कया है तो वही है जो सदावरते कोई है इसा एक गाडी जहने से उसकोर और उसका एक टाइमिंग रहता है सदावरते कैं kalo उसी समय वो बोलेगा तभी वो बोलेगा पकाब शर्त यह अज अपने इंडिया की बैंड बजाई है इंडिया का अस्तित्व भवीत वे कुछ नहीं है यह संजे की भविश्यवानी है उसो मानकर चलते हैं इंडिया समाप तो हो गई है अभी क्या मुलते हैं हुलसेल के अंदर की आप तक पहुंचाते रहेंगे लेकिन उसके लिए आप मारे मेंबर बनिए तत्य साब का भी वीडियो है अनि उसको विए सब्सक्राइब कीजिए विउ कीजिए अब बने रहे हैं देखते रहे हैं आप शेयर करिए बोलते नहीं है शेयर करने से भी बात पता है तो बने रहे हैं देखते रहे चैनल बुद्धा भारत धन्यवाद जय हिन जय श्री राम